नमस्ते मेरा नाम हिमानशु कुमार है और मैं इस समय चत्तीस गड़ में हूँ और मेरे साथ है यहाँ एक आदिवासी बालिका जिसका नाम और उनका परिचे वो देंगी और हम जानेंगे कि आज कल वो किस दौर से गुजर रही है नमस्ते आपका नाम क्या है मेरा नाम दुर्गावती टेकाम है आपका नाम दुर्गावती टेकाम है आपका नाम दुर्गावती टेकाम है आप कहां रहती है मैं एक छोटे से गाव में, कलवर में रहती हूँ जिला? जिला महुला मानपूर महुला मानपूर, 36 गाव आप क्या करती है? मैं तो अभी पढ़ाई कर रहे हूँ, 11th क्लास में ठीक है, 11th क्लास में और आपके पापा का क्या नाम है? मेरे पापा का नाम सुजूटे काम है आपके पापा क्या करते है? मेरे पापा तो एक छोटे से किसान है और एक राजमीतिक में काम करते है राजमीतिक सामाजी कर करता है और किसान है अभी आपके पापा कहा है? मेरे तो पापा अभी तो जेल में है आपके पापा जेल में है? कब से जेल में है? पापा तो दो अप्रेल दो अप्रेल अभी तो 6 महीना हो गया आपके पापा जब जेल गए थे तो वो उस समय कहा थे जब उनको पुलिस ने पकड़ा? पापा तो घरी में थे भाव में अच्छा गाओमे और फिर सब लो वो सो गए थे तो एक बजह सब प्लिस्वाले बड़ा वाला और चार बलोरो थे। पुलिस वहां। पुलीष वह लोख आए ना तो पापा को बोले आपका घर सकाझ करना जया ने. पापा दिर भी अगर आप सूर्व मेवड़े हैं, प्ली प्लीस वह लोग मैं चार पुलीष वाला हुआ। फिर हमारे गाओं के मदनवड़ा के एक T.I. पुलिस हैं वह हमारे घर में जिस रूम को हम लोग कीचन बनाएंगे बोल रहे थे उसी रूम के गेट के पास ही बैग रख दिये फिर सब रूम को चेकिंग किये फिर वह पुलिस अंकर मेरे स्कूल बैग को छोड़ कर सिधा गये वह उसी बैग को बोले कि किसका बैग करके उनको तो पता था उन वही रखे थे तो फिर क्होख देखी मैं तो बारूद और नकसिलवादय वहला पांपलेट और वायर और बैट्री था था फिर ना कपड़ा मन मन पूरा लगा रहे थे नagę किया लगारे थे लगारे कि मनोग बीक्स बनारे ठेए करके या मुह आप देख सकती थी? हाँ या मुह धका हुआ था उन्होंने? धका था और पहचान भी लूँगी पहचान लोगी लेकिन धका हुआ था कैसे धका था? क्योंकि वही पास मैं अपना मुबाईल रख रही थी ना मुबाईल को चार्जिंग कर रही थी ना तो देख लिए उनको मैं अपनी फ्रेंड के साथ अच्छा लेकिन वह मुधख कर आये थी क्या? हाँ मुधख कर आये थी लेकिन पहचान ली मैं उनको कहां के टी आई है वो? हमारे गाउं की मदनवाला के टी आई मुधख के आये थे और वही बैग लेके आये थे और उन्होंने ही बैग को आपके किचेन के रूम में रख दिया और बाद में उसी बैग को बोले कि ये हमको मिला है यहां से और उसी के अंदर वो बैटरी और बारूद वगेरा था वो ही आपके कपड़ों में लगा रहे थे पुरवी पूलिया पुरािए पुरा पुर्वी तोड़ दिया और मेरे बड़ेबाह यह थाना को तौलाद मारा गया पुलीस आपके बड़े भाई को भी मारा फिर आपके पापा को भी मारा नहीं उसको घशिषटे हुए अंदर वयर में ले फापा को कपड़ भी पहनने तो पापा को ना मेरा कमर से पकड़ी थी तो पापा को मेरे उपर से ले गया, ब्लड निकला मुझ से पूरा पापा के मुझ से ब्लड निकला, पुलिस का सीट के ले गया फिर महला में पापा को ना पाँच पजे पांच चार बजें ले गया ऊपिछी छेक इंग किया है तो हम पर रिपोर्ट में लिखाया गया है कि सुबह साथ बजे ले गया है too dhukam को जे करके और गांते एक बजे और ले गया हैं dhukac तो जूठा वहां पर दावा किया गया जब की ले गए थे रात को एक बज़े लेकिन बताया गया सुबह अच्छा फिर ले गए हैं मलद पापत जेल गा है ना तो मेरा तो इस्कूल भी जाना बंद हो गया है तो अप स्कूल क्यों नहीं जा सकती। मुझे बोला गया है कि आप नक्सलिवादियों से पैसा मंगते हो एक लाग दो लाग करके मंगते हैं और घर में तो हमारे पैसा ही नहीं है और पुलिस बोलती है कि आप नक्सलिवादियों से एक लाग दो लाग मंगती हो जाके अच्छा और पापा के बारे में क्या बोलते ह क्षटारा के लिए पाँच लाग दिना पड़ेगा अगर पाँच लाग chickens को आपके पापा को फेली मर्पर रखेंगे मर्ते दम नहींट पूलें दमकी दिये हैं पूलिस में बोला है कि 5 लाग दे दोगे तो छोड़ देंगे नहीं तो जब तक मरेंगे नहीं तब तक हम उनको जेल में रखेंगे तो पांच लाग है आप लोगों के पास? नहीं, हमारा तो छोटा सा जम ही ने बस हो गया तो वीडियो हम लोगे पास उस दिन मतलब 2-3-4 में पाच मेने पहले मुझे पर पहात में लागा था जभी आप लोगे घर में रेड हुआ था पोलिस आय थे तो ये वीडियो किसने बनाय था? वो मानपूर के एक भाया है ना हमारे साथ के वही बनाय थे वहाँ थे उस दीन वैसे जो लुकैलिटी में जब फापा काम करते है तो आपके गाउं में पता है कैसे कैसे काम क्तलब जो नॉर्मल फाल प्रिटिक्स में जो लोग रहते उसी हिसाब से काम करते तो इन लोगों ने अचानक जबी रात को आया अगल ऑन जो ने पहले आपकाव काकाका कुछ की है कि उन्लोग ने बताएचा कुछ बता रहूति जो हुगा कश रेकर कश अभी आप लोग के लिए लॉयर कौन है? लॉयर तो कमल बड़ पापा है, कमल टे काम अच्छा, वो अभी केस लड़ रहा है? हाँ, लड़ेंगे तो बोल रहते है और एक बिलाजपूर की एक दिदी है हाँ, वड़ेंगे बल लुण नहीं लड़ेंगे अभी वो जेल में है पापा भी यह हिए मिलने दीया आता है? हाँ मिलने दीया जाता है अचा तो भी पापा क्या बोले कि अनदर कैसे टुर्ट्मेट चल रहां commandments पलीस की अप्र टुर्च्र कर रहा है? अब नहीं होरह, लेकिन रॉम से बहार नहीं होरहा है। यहां होगी बस मिलने आते हैं? अच्छा, और तेरा कुछ पेस्टियों राइड की नहीं हो हैं? पॉ्बायों में यह आप लोग को को शाहित है, इसके पहले ऐसे कुछ शाहित है? तुरए हुआ, नगे ह Catholics कि यह पहली बार हुआ. आप जो बोले पापा को समझ में आ गया था कि उस दिन कुछ मेहीं है रखने वाले है, यह कैसे समझ में अगया है। यह कईसे समझ में आया है? यह तो उनका अन्भो भी जानता है। इस दिन कुछ शादी depends a gay his catch तो गाओं में शादी का प्रोडम चल रहा था अच्छा और उसके बाद जब ये वीडियो जब जिस दिन बना था मतलब जिसने किया था उसके बाद वो कहा है अभी उसने वीडियो आपके आप लोग नो अपलोड कैसे किया उसको वीडियो किसके पास वे दिया था जो घर का अज़्यों के पास है और आप लोग तो जानती थे जानते हैं और वहां मेरे फ्रेंड और महीं पर चारजिंग करते मूबाइल को तो तो देख लिए क्यों रहते गर्ग ना पता चले वे बच्छे लोंको करके ने उधर सद्चुपके से बाग रहते और हमको तो पता ही है ह हमारे गाओं के टिया ही कौन है कैसे दिखते हैं करके और वो लोग सब मुग धके हुए आये थे क्या पूरे धके हुए नहीं आये थे मदलब पूरुछ किके सब्सक्राजी काओं नहीं हुए नहीं है अप्र नहीं कॉप जा है कह अच्या बेंका सब्सक्राइबं सब्सक्राज़ और भूख के अफलो करे तो डलाम नीम निकाया था ंगा करो चांख्या गशनागों उसके बाद क्या हिए मतलब उनको जेल में लेने के बाद आप लोग के बाद यो खुल जाओंगे तो आपको किडिनप कहीगे ऐगा बॉलीटिकल कोई क्वाहिए अधि करते हैं। एक यह मुबाइल को दो फिर आप के पापा छोड़ देंगे बोलेन तो मममी और गाॉं किना किना मामा गया है वही पर पुलिसा के आपके पापा कब काम करने जाते हैं नकसिलवादी लोग से करके जाके मम्मी बोली आप मोबाइल को खालो और मेरे पती को भी खालो करके बोल दिया मेरे मम्मी आ गई घर आपके बोलावले करने गOne. आपके अफेज़ एं पेस frenzy करें लगा फिशों से कम हो गाहेंके करके बोला काम किसी सी और भली मुस्था आपके हैं त क्यों मुसी आपके हैं आपके में आपके आपके रहते हैं छेख कटा भी towards पुरा कॉंटेक्ट आप लोगे साल गाउवाले बंद कर दिया है तो अभी तुम्हाला स्कूल भी बंद हो गया है अच्छा यह जो आप लोग का बारे में बात किया आता है अप लोग देखे हो गभी अभी नहीं हूँ ना अपने में सोची भी नहीं कैसे रहते हैं करके मतलब यह इंसिदेंट आप लोग के पहली बार आपके गाउं में पहली बार हुआ है और आप लोग को फिलिंग्स भी यह है कि कैसे पुलिस ऐसे रेट करता है कैसे आता है अच्छा बस्ता साइड में तो ऐसी होता है अच्छा बस्ता साइड में हर जगा पे कि आप लोगों के पास मतलब इंफोर्मेशन है ऐसे बस्ता साइड में कोई भी गाउं में ऐसे पुलिस घुच जाता है मतलब ऐसे होता है होता रहता है और फेक एंकाउंटर भी होता है हां ठीक है